जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? I hope सभी ठीक होंगे। तो पिछले वीडियो में हमने संविधान की लेक्चर सीरीज के अंतर्गत मूल कर्तव्यों को पढ़ा था। अब उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज हम चर्चा करने वाले हैं sangh_ki_karyapalika। ठीक है, तो sangh_ki_karyapalika के अंतर्गत आज सबसे पहले हम पढ़ेंगे राष्ट्रपति को। ओके, तो शुरू करते हैं हम राष्ट्रपति। तो sangh_ki_karyapalika को थोड़ा समझ लेते हैं, और sangh_ki_karyapalika को समझने से पहले थोड़ा हम कार्यपालिका को समझ लेते हैं कि कार्यपालिका क्या है। उसके बाद राष्ट्रपति पढ़ना हम शुरू करेंगे। तो देखो, भारत में अगर देखा जाए तो तीन संस्थाएं महत्वपूर्ण होती है। एक होती है विधायिका, एक संस्था का नाम है विधायिका। दूसरी होती है कार्यपालिका, ठीक है, और तीसरी संस्था होती है न्यायपालिका। ठीक है, तो ये तीन संस्थाएं महत्वपूर्ण संस्थाएं मानी जाती हैं। विधायिका की अगर हम बात करें तो विधायिका का काम क्या होता है? कानून निर्माण। इसका काम क्या है? तो कानून का निर्माण करना। कार्यपालिका का काम क्या है? तो कानून को लागू करना। ठीक है, ये क्या काम करती है? कानून को लागू करने का काम करती है। जो कानून विधायिका ने बनाया उसी कानून को ये लागू कर देती है। न्यायपालिका का क्या काम होता है? इन कानूनों की रक्षा करना, उसकी जांच करना। ठीक है, जो लागू है कानून उन्हीं कानूनों के अनुसार काम हो रहा है या नहीं हो रहा है, वो कानून सही है या नहीं है, ठीक है, इस प्रकार की जांच या उसकी रक्षा करने का काम होता है न्यायपालिका का। ठीक है, तो ये तीनों संस्थाएं महत्वपूर्ण संस्थाएं होती है। ओके, तो हम आज चर्चा करने वाले हैं कार्यपालिका की, उसके बाद हम पढ़ेंगे विधायिका को और फिर पढ़ेंगे हम न्यायपालिका को। ठीक है दोस्तों, अब कार्यपालिका मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा। साधारण भाषा में कहें तो जो पीएम होता है, ठीक है, साधारण भाषा में एकदम सिंपल कहें तो प्रधानमंत्री ही कार्यपालिका का हेड माना जाता है। ठीक है, वास्तविक रूप से, वास्तविक रूप से, ठीक है, ये ध्यान रखना है। लेकिन साधारणतः राष्ट्रपति को माना जाता है कि ये कार्यपालिका का हेड होता है संवैधानिक दृष्टि से, लेकिन वास्तविक रूप में अगर देखा जाए तो प्रधानमंत्री ही कार्यपालिका का हेड होता है। अब गिलक्राइस्ट नाम के एक संविधानविद हैं जो क्या कहते हैं, कार्यपालिका सरकार का वह अंग है जो कानून में अभिव्यक्त जनता की इच्छा को क्रियान्वित करता है। ध्यान रखना है, ठीक है, कार्यपालिका सरकार का वह अंग है जो कानून में अभिव्यक्त जनता की इच्छा को क्रियान्वित करता है। ठीक है, देखो विधायिका में या हम कहें साधारण भाषा में कि हमने जो सांसदों को चुन के भेजा है तो हमने यही इसी उद्देश्य से चुन के भेजा है कि हमारे लिए अच्छे अच्छे कानून बनाएंगे जिनसे कि हमारा हित हो। ठीक है, यानी उन कानूनों के निर्माण में अभी जो सरकार कानून बना रही है उन कानूनों के निर्माण में आपकी इच्छा है, इसीलिए तो आपके अनुसार आपने जिस सरकार को भेजा है तो वो उसी के अनुसार कानून बना रही है। ठीक है, तो अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि कार्यपालिका उन कानूनों को क्या करती है, क्रियान्वित करती है। भाई लागू करना यानी उनको क्रियान्वित करने का काम किसका है, कार्यपालिका का है। ठीक है, अब अगर कार्यपालिका की बात करें तो कार्यपालिका दो प्रकार की होती है, एक होती है अस्थायी, एक होती है स्थायी। अस्थायी की बात करें, राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री व मंत्रिपरिषद, ये कार्यपालिका के अंतर्गत अस्थायी कार्यपालिका में आते हैं। अरे भाई हर पाँच साल पे राष्ट्रपति चेंज होता है कि नहीं होता है? ठीक है, हर पाँच साल पे प्रधानमंत्री बदल जाता है कि नहीं बदल जाता है? ठीक है, मंत्रिपरिषद भी हर पाँच साल पे बदलती रही है, यानी ये लोग स्थायी नहीं हैं, लेकिन स्थायी कार्यपालिका में आ जाते हैं नौकरशाही, सिविल सेवक, यानी आईएएस, आईपीएस, ठीक है, आईएफएस, डिप्टी कलेक्टर, डीएसपी, तो ये सब क्या है, ये स्थायी कार्यपालिका है। अरे नेता तो आते जाते रहेंगे हर पाँच साल पे, लेकिन ये व्यक्ति हमेशा रहेंगे। ठीक है, ये हमेशा रहेंगे, इसीलिए तो आप लोग इनकी तैयारी कर रहे हो। बात आ रही समझ में? तो इसलिए आप लोग जिसकी तैयारी कर रहे हो लगन के साथ करो, क्योंकि आप हमेशा रहोगे स्थायी कार्यपालिका के रूप में, लेकिन नेता हर पाँच साल पे चेंज होते रहेंगे। ओके, और ये कार्यपालिका की परिभाषा आप लोगों को याद रखना है, ये मेंस में आंसर राइटिंग में आप लोगों को बहुत काम देगी कि कार्यपालिका सरकार का वह अंग है जो कानून में अभिव्यक्त जनता की इच्छा को क्रियान्वित करता है। ठीक है, ये गिलक्राइस्ट के अनुसार है। अब हम बात करते हैं, देखो हमने यहाँ पे पढ़ा कि कार्यपालिका में कौन कौन है, तो राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, वो मंत्रिपरिषद, ठीक है, स्थायी में आ जाएंगे नौकरशाही, सिविल सेवक। अब हम चर्चा करते हैं सबसे पहले राष्ट्रपति की। ठीक है, इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वो हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है राष्ट्रपति। राष्ट्रपति की बात करें तो अनुच्छेद बावन कहता है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। ध्यान रखना है, ये कहाँ लिखा है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा? अनुच्छेद बावन में लिखा हुआ है कि भारत का एक राष्ट्रपति होगा। ठीक है, अनुच्छेद 54 कहता है राष्ट्रपति के निर्वाचन की बात करता है। अनुच्छेद 54 ये क्या कहता है कि राष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक मंडल के द्वारा होगा। वही याद रखना है, राष्ट्रपति का निर्वाचन एक निर्वाचक मंडल के द्वारा होगा। अब भाई इस निर्वाचक मंडल में कौन कौन होंगे? तो लोकसभा के निर्वाचित सदस्य। यहाँ पे एक शब्द ध्यान रखना है, बात किसकी हो रही है? निर्वाचित सदस्यों की। लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, राज्यसभा नहीं राज्यसभा, ठीक है, ये राज्यसभा लिखा है, राज्यसभा के भी निर्वाचित सदस्य, ठीक है, राज्यों की विधानसभा के भी निर्वाचित सदस्य और केंद्र शासित प्रदेश की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य। अब यहाँ पे देखना, लोकसभा के सारे निर्वाचित सदस्य आ जाएंगे, राज्यसभा के सारे निर्वाचित सदस्य आ जाएंगे, राज्यों की सारे राज्यों की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य। क्या केंद्र शासित प्रदेश में भी सभी के? तो नहीं, ध्यान रखना है, केंद्र शासित प्रदेश में दिल्ली, ठीक है, दिल्ली, फिर पुदुचेरी, दिल्ली, पुदुचेरी और हाल ही में 2019 में जुड़ा एक और जे एंड के यानी जम्मू एंड कश्मीर। ध्यान रखना है सिर्फ इन तीन केंद्र शासित प्रदेशों की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य ही राष्ट्रपति के चुनाव में भाग ले सकते हैं, बाकी के केंद्र शासित प्रदेशों की विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग नहीं ले सकते हैं। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है सभी को? आगे बढ़ते हैं हम। ठीक है, अब बात करते हैं हम यहाँ पे निर्वाचन की पद्धति की। ठीक है, निर्वाचन की पद्धति की। अनुच्छेद 55 के अनुसार राष्ट्रपति का चुनाव अप्रत्यक्ष रीति से किया जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ये, ध्यान रखना है। राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होगा? अप्रत्यक्ष रीति से। निर्वाचन में अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के एकल संक्रमणीय मत पद्धति का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, यहाँ पे ध्यान रखना है कि अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली के एकल संक्रमणीय मत पद्धति का प्रयोग किया जाता है। ठीक है, ये क्या है बस अभी हम समझने वाले हैं। राष्ट्रपति के निर्वाचन में मतों की संख्या नहीं बल्कि मत मूल्य की गणना की जाती है। ध्यान रखना है, राष्ट्रपति के चुनाव में मत मूल्य की गणना की जाती, मतों की संख्या नहीं। इस लाइन को पहले समझो, ये लाइन क्या है। यानी आप लोगों ने देखा होगा कि आपके गांव के जो सरपंच होते हैं उसका जो चुनाव होता है तो उसमें क्या होता है कि भाई मान लो कि दो व्यक्ति खड़े हैं चुनाव में, ए और बी। ए को कुल मतदाता मान लो कि कोई भाई कुल मतदाता आपके गांव में कितने हैं, सौ है, ऐसा मान लो। ठीक है, यहाँ पे क्या होता है कि एक व्यक्ति है ए, जिसको कितने वोट मिले हैं, फोर्टी नाइन। ठीक है, फोर्टी नाइन। अब बाकी जो दूसरा व्यक्ति है बी, उसको कितने वोट मिले, फिफ्टी वन। ठीक है, यहाँ तक। अब यहाँ पे इनको अगर अपन जोड़ेंगे तो आ जाएगा हंड्रेड। अब देखो ए जो है ये ए कितने वोट से हारा है, सिर्फ दो वोट से हारा है। आप सोच सकते हो, सिर्फ दो वोट से हारा है ये व्यक्ति। ठीक है, तो अब आप सोचो कि देखा जाए तो ये हारा नहीं है यार, सिर्फ दो वोट से हारना कोई हारना थोड़ी होता है। लेकिन ये क्या है, इसके अंतर्गत फर्स्ट पास्ट पोस्ट सिस्टम, इसको क्या कहा जाता है, इसको कहा जाता है फर्स्ट पास्ट पोस्ट सिस्टम, जो जीता वही आगे। ठीक है, तो इसके अंतर्गत भाई सीधे सीधे सौ लोग जो थे उन सौ लोगों ने वोट दिया, फोर्टी नाइन ने दिया किसको, सरपंच को, फिफ्टी वन ने दिया सॉरी मतलब ए को, और फिफ्टी वन ने दिया बी को। ठीक है, और सीधे सीधे बी जो है वो दो वोट से जीत गया। लेकिन ऐसा ही राष्ट्रपति के चुनाव में नहीं होता है। राष्ट्रपति के चुनाव में मतों की गणना, ये मत है, मतों की गणना हो रही है, लेकिन राष्ट्रपति के चुनाव में मत मूल्य की गणना की जाती है। और ये मत मूल्य की गणना कैसे होती है, तो ये देखो नीचे यहाँ पे एक फार्मूला दिया हुआ है।
एक विधायक के मतमूल्य कैसे निकालेंगे? राज्य की कुल जनसंख्या बटे राज्य विधानसभा के निर्वाचित कुल सदस्य इंटू एक बटा एक हजार। ठीक है, फिर एक संसद सदस्य यानी सांसद का मतमूल्य कैसे निकालेंगे हम? तो सभी राज्यों के विधायकों के मतों का कुल मूल्य और संसद के निर्वाचित सदस्यों की कुल सदस्य संख्या। ठीक है, तो इस प्रकार से क्या होगा, यहाँ पे निकलेगा किसका, एक विधायक का मतमूल्य, एक सांसद का मतमूल्य। ओके, और देखो हर चीज में यहाँ पे अनुपात हो रहा है, ये देखो अनुपात इसी को कहते हैं ना, ए अनुपाता बी, या ऐसा लिख दें ए बटा बी, भाई इसी को कहेंगे ना अनुपात, इसी को अनुपात कहते हैं। तो ये क्या है, अनुपातिक प्रतिनिधित्व की बात हो रही है। ठीक है, एकल संक्रमण मत पद्धति को भी अपन समझने वाले हैं। तो अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली में केंद्र तथा राज्यों के मत मूल्य में समतुल्यता प्रदान करने के लिए संसद और प्रत्येक राज्य विधानसभाओं के सदस्यों का मत मूल्य निम्न विधि से निकाला जाता है। इस फॉर्मूले से क्वेश्चन बन सकता है या मेंस में लिखने को आ सकता है, इसलिए आप लोगों को ये ध्यान रखना है। ठीक है, तो आगे बात समझ में, तो यहाँ पे दो चीज याद रखना है, अप्रत्यक्ष रूप से, दूसरी बात अनुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली की एकल संक्रमणीय मत पद्धति का प्रयोग किया जाता है। इतनी चीजें आप लोगों को यहाँ पे ध्यान रखना है। ओके, अब बात करते हैं हम एकल संक्रमणीय मत पद्धति, ये क्या है? तो यदि निर्वाचन में एक से अधिक उम्मीदवार हो तो मतदान वरीयता क्रम से किया जाएगा। ध्यान रखना है, एकल संक्रमणीय मत पद्धति का मतलब क्या हुआ कि यदि यदि निर्वाचन में एक से अधिक उम्मीदवार हो तो मतदान वरीयता क्रम से किया जाएगा। ठीक है, अब इसको अपन समझते हैं थोड़ा। जैसे मान लो कि भैया राष्ट्रपति का चुनाव हो रहा है, चुनाव में एक व्यक्ति ए खड़ा है, दूसरा बी है, तीसरा सी है, चौथा डी है। ये चार व्यक्ति जो हैं ये राष्ट्रपति के चुनाव में खड़े हैं। ठीक है, अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि एकल संक्रमणीय मत पद्धति से अपने को चुनाव देना है, कराना है मतलब। ठीक है, अब यहाँ पे क्या होता है कि जो वोटर है, भाई मान लो कि मैं सांसद हूँ, अब मैं जब वोट डालने जाऊंगा, जैसे आप अपने के गांव के सरपंच का वोट डालने गए थे, तो सरपंच में मान लो कि भाई चार उम्मीदवार खड़े हैं, ठीक है, सरपंच के चुनाव में आप वोट डालने जाओगे, आपको सीधे डाल के बी वाला पसंद है तो आप बी वाले पे वोट डालाओगे, आपको डी वाला पसंद है तो आप डी वाले पे वोट डाल के आ जाओगे, बस खत्म हो जाएगा काम। लेकिन राष्ट्रपति के चुनाव में ऐसा नहीं होता है। ठीक है, ये सरपंच के चुनाव में तो ऐसा होता था जो पसंद था अपने को अपन ने उस पर जाके टिक कर दिया, अपना वोट होगा कंफर्म। लेकिन राष्ट्रपति में ऐसा नहीं होगा। राष्ट्रपति में देखो ये चार व्यक्ति राष्ट्रपति के चुनाव में खड़े हैं, चार उम्मीदवार हैं राष्ट्रपति के चुनाव में। अब यहाँ पे क्या होगा, इन चारों को आपको वोट करना होगा। जैसे कोई भी सांसद अब वोट डालने जाएगा तो जैसे उसको ए जो है, जैसे उसको मान लो कि सी सबसे ज़्यादा पसंद है तो सी को नंबर एक प्रेफरेंस देगा, वो सी को नंबर एक पे रखेगा, ए को नंबर दो पे, ठीक है, बी को यहाँ पे तीन पे, डी को रख दिया चार पे।
ध्यान रखना है, जैसे मैं सांसद हूँ, चार उम्मीदवार थे राष्ट्रपति के चुनाव में, तो मैंने क्या किया, मेरे को सी पसंद था इसलिए मैंने सी को पहले पे रख दिया, ए उससे कम पसंद था ए को दूसरे पे, बी उससे कम तीसरे पे, डी सबसे कम तो चौथे पे। बात आ रही समझ में? इसी को कहते हैं एकल संक्रमणीय मत पद्धति। यानी आपने चारों को वोट दिया, अब भाई चार उम्मीदवार आपके गांव में सरपंच का चुनाव लड़ने के लिए खड़े थे, आपने चारों को वोट दिया नहीं, आपने सिर्फ और सिर्फ एक को वोट दिया जिसको आप चाहते थे कि ये चुनाव जीते। लेकिन यहाँ राष्ट्रपति चुनाव में चारों को वोट देना होगा, लेकिन वरीयता क्रम में, यानी आप सबसे ज्यादा जिसको पसंद करते हो उसको पहले नंबर पर आप रखोगे, ठीक है, फिर बाकी घटते क्रम में आप रखते जाओगे। बात आ गई समझ में? इसी को कहते हैं एकल संक्रमणीय मत पद्धति। ठीक, इसका आशय है कि मतदाता मतदान पत्र में उम्मीदवारों के नाम या चुनाव चिन्ह के सामने अपना वरीयता क्रम लिखेगा। जैसे आप देख रहे हो कि ये वरीयता क्रम हमने लिखा है। चुनाव जीतने के लिए किसी उम्मीदवार को न्यूनतम कोटा प्राप्त करना आवश्यक होता है। अब एक बार फिर समझना कि जैसे अभी हमने यहाँ पे एक चीज़ समझी थी कि देखो गांव के सरपंच का चुनाव था, तो यहाँ पे क्या हो रहा था कि भाई कुल मतदाता कितने थे, सौ मतदाता थे, सौ में से फोर्टी नाइन ने किसको वोट दे दिया, ए को, फिफ्टी वन ने दिया बी को, बी चुनाव जीत गया दो वोट से, ठीक है। लेकिन राष्ट्रपति के चुनाव में ऐसा नहीं होता है। राष्ट्रपति के चुनाव में क्या सिस्टम है, तो भैया वहां पे थोड़ा अलग सिस्टम है। यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जीतने के लिए न्यूनतम कोटा प्राप्त करना आवश्यक होगा। एक बात याद रखना, यहाँ पे जीतने के लिए क्या करना होगा, न्यूनतम कोटा प्राप्त करना होगा। अब न्यूनतम कोटा क्या होता है, तो इसको इस तरीके से समझें कि भैया संसद की सदस्य संख्या, ठीक है, संसद की सदस्य संख्या बटे दो, दो क्यों, लोकसभा और राज्यसभा। बता रही समझ में? इससे निकलेगा अपना कोटा, इससे क्या होगा, न्यूनतम कोटा निकलेगा, ये ध्यान रखना है, ठीक है। न्यूनतम कोटा ऐसे निकलेगा, तो वो न्यूनतम कोटा जितना भी आया वो प्राप्त, जिसको भी न्यूनतम कोटा मिल गया वो चुनाव जीत गया, ठीक है। यदि तो हम क्या करेंगे कि भैया प्रथम वरीयता के दौरान किसी उम्मीदवार को न्यूनतम कोटा प्राप्त नहीं होता है तो दूसरी वरीयता के आधार पर गणना की जाती है। तो इसके अंतर्गत सिंपल सी बात है कि भैया एक राउंड पूरा हुआ, एक राउंड के अंतर्गत सभी वोटर ने वोट डाला, लेकिन किसी भी उम्मीदवार को न्यूनतम कोटा प्राप्त नहीं हुआ, तो क्या करेंगे हम, तो हम सिंपल सी बात करेंगे कि देखेंगे सबसे कम वोट किसको मिले। मान लो बी को सबसे कम वोट मिले, तो इसके वोट जो रहेंगे ये आसपास के सदस्यों में स्थानांतरित कर देंगे और बी को लाइन से हटा देंगे। फिर डबल गिनेंगे, अब सिर्फ उम्मीदवार तीन बचे हैं ए सी डी, ठीक है। फिर गिनेंगे, अगर मान लो फिर भी न्यूनतम कोटा ए सी डी में भी किसी को प्राप्त नहीं हुआ तो फिर हम देखेंगे किसके कम है, कम मान लो सी के वोट कम है, ठीक है, तो इसको सबसे कम है, इसको डिलीट कर देंगे, इसके वोट ए और डी में बांट देंगे। बात आ रही समझ में? और ऐसा तब तक चलता रहेगा जब तक कि कोई व्यक्ति न्यूनतम कोटा प्राप्त नहीं कर लेता।
ठीक है, सिंपल सी बात है ये। अनुच्छेद 71 कहता है राष्ट्रपति तथा उपराष्ट्रपति के चुनाव संबंधी विवादों का निपटारा सर्वोच्च न्यायालय द्वारा किया जाता है। ये ध्यान रखना है, राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के चुनाव संबंधी विवादों का निपटारा सिर्फ और सिर्फ सर्वोच्च न्यायालय ही कर सकती है और कोई संस्था नहीं कर सकती। ठीक है, अब बात करते हैं हम अनुच्छेद 57 की। कोई व्यक्ति राष्ट्रपति के पद पर पुनः निर्वाचन के लिए योग्य है। अरे भाई, आप अगर राष्ट्रपति का चुनाव लड़ना चाहते हो, जिंदगी भर लड़ो, ठीक है, जिंदगी भर बढ़ते बनते रहो राष्ट्रपति, यानी कितनी भी बार आप बन सकते हो राष्ट्रपति, बस क्राइटेरिया यानी योग्यता आप लोगों को ध्यान रखनी है। ठीक है, कितनी भी बार बाकी आप राष्ट्रपति बन सकते हो। अनुच्छेद अट्ठावन, योग्यता, भारत का नागरिक हो, ठीक है, पैंतीस वर्ष आयु पूरी कर चुका हो, लोकसभा का सदस्य निर्वाचित होने की योग्य हो, ये ध्यान रखना है। तो ये दो हो जाएगी क्या योग्यताएं। अनुच्छेद 59 क्या कहता है, शर्तों के बारे में बात करता है। क्या शर्तें हैं? संसदीय राज्य विधानमंडल का सदस्य ना हो, संसद या राज्य विधानमंडल का, ठीक है, इसको करेक्ट कर लेना, संसद या राज्य विधानमंडल का सदस्य ना हो, और अगर है, अगर है तो निर्वाचन की तिथि से उस पद पर नहीं रहेगा। ये ध्यान रखना है, अगर है तो निर्वाचन की तिथि से उस पद पर नहीं रहेगा। राष्ट्रपति अन्य कोई लाभ का पद धारण नहीं कर सकता। कार्यकाल के दौरान राष्ट्रपति के वेतन भत्तों, सेवा शर्तों, परिलब्धियों में कोई अलाभकारी परिवर्तन नहीं किया जा सकता है। ठीक है, अनुच्छेद 56 के अनुसार राष्ट्रपति का कार्यकाल पद ग्रहण की तिथि से पाँच वर्ष होता है। ध्यान रखना है, कितना वर्ष? पाँच वर्ष। ठीक है, अब बात करते हैं हम mahabhiyog_ki_prakriya की। अनुच्छेद 61 के अनुसार rashtrapati_par_mahabhiyog संविधान का उल्लंघन किए जाने की स्थिति में लाया जा सकता है। ठीक है, ये ध्यान रखना है। अच्छा, एक और बात, यूपीएससी ने एक बार क्वेश्चन पूछा था कि महाभियोग शब्द का प्रयोग सबसे पहले किस अनुच्छेद में किया, किया गया। मैक्सिमम ने आंसर लगाया था 61, पर ध्यान रखना है अनुच्छेद 56 में पहली बार महाभियोग शब्द का प्रयोग किया गया है। ठीक है, महाभियोग शब्द का प्रयोग किया गया है, क्योंकि अगर इस अनुच्छेद 56 को पूरा पढ़ते हैं तो लिखा हुआ है राष्ट्रपति का कार्यकाल पद ग्रहण की तिथि से पाँच वर्ष होगा, इससे पूर्व भी महाभियोग की प्रक्रिया के द्वारा उसे पद से हटाया जा सकता है। तो ध्यान रखना है, महाभियोग शब्द का प्रयोग अनुच्छेद 56 में पहली बार किया गया है और दूसरी बार होता है अनुच्छेद 61 में। ठीक है, और ये कब लाया जा सकता है? संविधान का उल्लंघन किए जाने की स्थिति में। यह प्रक्रिया संसद के किसी भी सदन में प्रारंभ की जा सकती है। ध्यान रखना है, संसद के दो सदन होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा, तो mahabhiyog_ki_prakriya किसी भी सदन में प्रारंभ की जा सकती है। जिस सदन में mahabhiyog_ki_prakriya का प्रस्ताव लाया जाता है उस सदन के एक चौथाई, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये यहाँ पे क्वेश्चन के रूप में पूछा जा सकता है, एक चौथाई सदस्यों द्वारा हस्ताक्षरित संकल्प प्रस्ताव की लिखित सूचना राष्ट्रपति को कितने दिन पूर्व? चौदह दिन पूर्व देना होगी। ये भी क्वेश्चन पूछे गए हैं।
जिस सदन में प्रस्ताव को पेश किया जाता है, यदि वह अपने कुल सदस्य संख्या के दो तिहाई बहुमत से प्रस्ताव पारित कर दे तो प्रस्ताव दूसरे सदन में भेजा जाता है। ठीक है, कितने? ध्यान रखना है, दो तिहाई सदस्यों के बहुमत से प्रस्ताव पारित कर दे तो, ठीक है, दूसरे सदन में भेजा जाएगा। दूसरा सदन न्यायाधिकरण की भांति राष्ट्रपति पर लगे आरोपों की जांच करता है और इस दौरान राष्ट्रपति स्वयं या अपने प्रतिनिधि के माध्यम से अपना पक्ष रखता है। ठीक है, इसके पश्चात यदि दूसरा सदन भी दो तिहाई बहुमत से, कितने ध्यान रखना है, बात हो रही दो तिहाई बहुमत की, महाभियोग का प्रस्ताव पारित कर दे तो प्रस्ताव पारित होने की तिथि से राष्ट्रपति अपने पद पर नहीं रहता है। Is that clear? ठीक है, तो इस तरीके से mahabhiyog_ki_prakriya है, ये लिखने को आ सकती है, ये याद रखना है। अनुच्छेद 60 राष्ट्रपति को शपथ भारत का मुख्य न्यायाधीश दिलाता है, ध्यान रखना है। अनुच्छेद 62 राष्ट्रपति पद की आकस्मिक रिक्ति की स्थिति में नए राष्ट्रपति का चुनाव छह माह के अंदर करा लिया जाना चाहिए। जब तक नया राष्ट्रपति निर्वाचित ना हो तब तक उपराष्ट्रपति कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है। ध्यान रखना है, उपराष्ट्रपति कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है। राष्ट्रपति की शक्तियों की बात करें, ठीक है, राष्ट्रपति की शक्तियों पे सबसे पहले चर्चा कर लेते हैं। तो कार्यपालक शक्तियां, अनुच्छेद 53 के अनुसार संघ की समस्त कार्यपालिका शक्तियां राष्ट्रपति में निहित होगी। ध्यान रखना, यानी एक लाइन में कहें तो भैया कार्यपालिका यानी संघ यानी देश का सर्वप्रमुख सर्वे सर्वा कौन है? राष्ट्रपति। इन शक्तियों के संपादन के लिए वह तीन प्रकार के अधीनस्थ अधिकारियों की नियुक्ति करता है। कौन कौन से? नंबर एक, प्रधानमंत्री के परामर्श पर नियुक्ति करता है तथा प्रधानमंत्री के परामर्श पर ही हटा सकता है। ध्यान रखना है, ये मैंने कैटेगरी थोड़ी बांट दी है कि भैया नियुक्ति भी परामर्श किसके परामर्श पर? प्रधानमंत्री के, और प्रधानमंत्री के परामर्श पर ही हटा सकता है। ठीक है, कौन कौन ऐसे व्यक्ति? महान्यायवादी, मंत्रीगण, राज्यपाल, राजदूत, उच्चायुक्त। ठीक है, इनको प्रधानमंत्री के परामर्श पर ही राष्ट्रपति नियुक्त करता है और प्रधानमंत्री के परामर्श पर ही हटा सकता है, ये ध्यान रखना है। दूसरी कैटेगरी है प्रधानमंत्री के परामर्श पर नियुक्ति करता है परंतु मुक्ति संसद की प्रक्रिया के बाद ही संभव है। कौन से ऐसे पद हैं? सीएजी, नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक, मुख्य निर्वाचन आयुक्त, उच्चतम एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीश। ठीक है, तीसरी कैटेगरी ऐसी नियुक्तियां जो प्रधानमंत्री के परामर्श पर करता है परंतु पद मुक्ति सर्वोच्च न्यायालय के जांच प्रतिवेदन में दोषी पाए जाने के बाद ही संभव है। तो कौन कौन से ऐसे? लोकसभा आयोग, लोक सेवा, ठीक है, लोकसभा नहीं है ये, लोक सेवा, लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष व सदस्य, ध्यान रखना है, लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष एवं सदस्य।
अब बात करते हैं विधायी शक्तियों की, वो कार्यपालक शक्तियां थी, अब विधायी शक्तियों की बात करते हैं। देखो विधायी, विधि, विधायिका यानी कानून निर्माण से संबंधित यानी संसद से संबंधित शक्तियां। अनुच्छेद पिचासी, संसद सत्र आहूत करना, सत्रावसान करना व लोकसभा का विघटन करना, ये सारी पावर किसके पास है? राष्ट्रपति के पास। वो संसद का सत्र आहूत करता है, सत्रावसान करता है, लोकसभा का विघटन करता है। अनुच्छेद 87, राष्ट्रपति नई लोकसभा के गठन के बाद संसद के प्रथम सत्र एवं प्रत्येक वर्ष के प्रथम सत्र को संबोधित करता है। यह संबोधन राष्ट्रपति का अभिभाषण कहलाता है, जो केंद्रीय मंत्रिपरिषद द्वारा तैयार किया जाता है। ये पूछा गया है कि राष्ट्रपति का अभिभाषण कौन से अनुच्छेद में है? 87 में। अब 86 की बात करते हैं। राष्ट्रपति किसी भी समय संसद में सूचना भेज सकता है या अभिभाषण कर सकता है, ये सिंपल वाला रहता है, ठीक है। अनुच्छेद 80, राज्यसभा में 12 सदस्यों का मनोनयन कौन करता है? राष्ट्रपति। अनुच्छेद 111, विधेयकों पर सहमति। तो देखो विधेयकों पर सहमति तीन प्रकार से देता है राष्ट्रपति, परम निषेधाधिकार, निलंबन निषेधाधिकार, जेबी वीटो। परम निषेधाधिकार यानी सीधे सीधे वो क्या करेगा, जो विधेयक है उस विधेयक को रिजेक्ट कर देगा, ठीक है, कारण बता देगा और रिजेक्ट कर देगा। निलंबन, निलंबन यानी पुनर्विचार के लिए लौटाना, ठीक है, ध्यान रखना है। इसमें क्या होता है, पुनर्विचार के लिए लौटाया जाता है, पर पुनर्विचार के बाद अगर रिटर्न आ गया तो उस पर राष्ट्रपति को सहमति देना होगी। जेबी निषेधाधिकार, जेबी यानी सीधे जेब में रख लेगा वो लिफाफे को, विधेयक के लिफाफे को सीधे जेब में रख लेगा और कोई साइन वाइन नहीं करेगा, ठीक है। ज्ञानी जैल सिंह ने ऐसा ही किया था, ध्यान रखना। एक राष्ट्रपति हुए जिनका नाम है ज्ञानी जैल सिंह। जैल सिंह ने क्या किया, तो उन्होंने, उनकी राजीव गांधी से थोड़ा झगड़ा हो गया था, विवाद चल रहा था, राजीव गांधी उस समय प्रधानमंत्री थे, तो उन्होंने डाकघर संबंधी विधेयक था, उस विधेयक को जेबी निषेधाधिकार के अंतर्गत अपने पास रख लिया, आज भी वो वही रखा हुआ है, ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये तीन प्रकार के वीटो पावर है जो आप लोगों को ध्यान रखना है। परम निषेधाधिकार कारण बता के रिजेक्ट कर देगा, निलंबन निषेधाधिकार पुनर्विचार के लिए लौटाएगा, जेबी निषेधाधिकार जेब में रख लेगा, साइन करेगा, उसकी मर्जी होगी तब, ठीक है। अब बात करते हैं अनुच्छेद 123 की। राष्ट्रपति संसद में कानून की आवश्यकता होने पर राष्ट्रपति कानून के रूप में अध्यादेश जारी कर सकता है, यानी 123 में अध्यादेश की बात कही है। ये पूछा जा सकता है क्वेश्चन कि अनु राष्ट्रपति का अध्यादेश कौन से अनुच्छेद में है, 123 में। अध्यादेश को वो सभी अधिकार प्राप्त होते हैं जो संसद द्वारा बनाए गए किसी अधिनियम को होते हैं, ठीक है। या तो संसद के दोनों सदनों से पारित करके कोई अधिनियम बनाओ या राष्ट्रपति सीधे सीधे अध्यादेश जारी कर दे, दोनों बराबर है। इस अध्यादेश को नए सत्र शुरू होने की तिथि से छह सप्ताह के अंदर दोनों सदनों की स्वीकृति मिल जाना चाहिए, अन्यथा यह लागू नहीं रहेगा। ध्यान रखना है कि भैया नया सत्र शुरू हुआ, उस शुरू होने की तिथि से छह सप्ताह के भीतर दोनों सदनों से पारित हो जाना चाहिए इसने, ठीक है, तो ही ये लागू रहेगा, नहीं तो नहीं लागू रहेगा।
कुछ बुक्स में क्या है कि आपको मिलेगा कि अध्यादेश की कुल अवधि कितनी है, तो लिखा मिल जाएगा छः माह छः सप्ताह। ठीक है, छः माह छः सप्ताह। ये गलत है, ये गलत है। क्यों गलत है ये बस इस बात को समझना। देखो ये क्या लिखा है, इस अध्यादेश को नए सत्र शुरू होने की तिथि से छः सप्ताह के अंदर दोनों सदनों से स्वीकृति मिल जाना चाहिए। अब एक बात समझना, ठीक है, दो सत्र होते हैं तो उन सत्रों के बीच में छः माह से अधिक की गैपिंग नहीं हो सकती। ठीक है, छः माह से अधिक की गैपिंग नहीं हो सकती। लेकिन लेकिन एक बात ध्यान रखना है कि लागू जरूरी थोड़ी है कि वहाँ पे क्या हो, छः माह के ही गैपिंग हो, उसके बाद ही पहले भी तो काम हो सकता है। अधिकतम में ये बात हो रही है कि अधिकतम छः माह से गैपिंग नहीं हो सकती, पर मान लो कि सत्र पाँचवें महीने में ही लग गया तो फिर तो उसकी अवधि कम हो गई ना। ठीक है, हाँ, कभी एग्जाम में क्वेश्चन बन जाए अधिकतम एक अध्यादेश की अधिकतम अवधि कितनी हो सकती है, तब आंसर रहेगा छः माह छः सप्ताह। ये ध्यान रखना है, अधिकतम अवधि या कुल अवधि पूछे तो ये आंसर है, लेकिन नॉर्मल लिखा रहे कि अवधि कितनी होती है तो छः माह छः सप्ताह आंसर नहीं रहेगा, वो रहेगा ऑप्शन के हिसाब से अपने को समझना है। ठीक है, अब बात करते हैं अनुच्छेद 201 की। निम्नलिखित विधेयकों पर राष्ट्रपति की सहमति आवश्यक है। कौन कौन से? उच्च न्यायालय की अधिकारिता को प्रभावित करने वाला विधेयक, व्यापार वाणिज्य पर प्रतिबंध लगाने वाला विधेयक, आपातकाल में राज्य के समस्त विधेयक। ठीक है, इन पर राष्ट्रपति की सहमति आवश्यक है। ठीक है, वित्तीय शक्तियां, अनुच्छेद 109, धन विधेयक राष्ट्रपति की पूर्व सहमति से ही लोकसभा में पेश होगा। अनुच्छेद 112, वार्षिक वित्तीय विवरण राष्ट्रपति संसद में प्रस्तुत करवाता है। ठीक है, वार्षिक वित्तीय विवरण यानी साधारण भाषा में कहे तो बजट। अनुच्छेद 280, वित्त आयोग का गठन, ठीक है, हर पाँच वर्ष पर राष्ट्रपति ही करता है, ये ध्यान रखना है। इन पे सब पे विस्तार से आगे चर्चा करेंगे जब संसद पढ़ेंगे ना, तो ये धन विधेयक क्या होता है, इन सभी चीज़ों को आगे अपन समझेंगे। ठीक है, अब बात करते हैं न्यायिक शक्तियों की। तो राष्ट्रपति के पास क्या क्या न्यायिक शक्तियां हैं? अनुच्छेद 124 के अंतर्गत उच्चतम न्यायालय और अनुच्छेद 214 के अंतर्गत उच्च न्यायालय के जजों की नियुक्ति करता है। अनुच्छेद 143 राष्ट्रपति विधि के महत्वपूर्ण प्रश्न पर उच्चतम न्यायालय से परामर्श मांग सकता है। ठीक है, अनुच्छेद बहत्तर क्षमादान, क्षमादान की शक्ति भी है। अच्छा, एक बात याद रखना, ये 143 ये पूछा हुआ अनुच्छेद है कि राष्ट्रपति विधि के महत्वपूर्ण प्रश्न पर उच्चतम न्यायालय से परामर्श मांग सकता है। ये कौन से अनुच्छेद में? अनुच्छेद 143 में। यानी मान लो कि भैया कोई कानून है, उस कानून को बनाने में दिक्कत आ रही है, ठीक है, तो ऐसी स्थिति में उच्चतम न्यायालय से परामर्श ले सकते हैं कि भैया क्या है, उस पर कानून कैसे बनाया जाए। अनुच्छेद बहत्तर क्षमादान की शक्ति। क्षमा पांच प्रकार की होती है। क्षमा, पार्डन, दंड को पूरी तरीके से माफ कर देगा। प्रविलंब, रिप्रीव्स, सजा का निष्पादन का समय आगे बढ़ाता है। विराम, रेस्पाइट्स, सजा निष्पादन पर रोक लगा देता है। परिहार, रिमिशन, सजा की प्रकृति को नहीं बदलता। यानी मान लो किसी को कठोर कारावास हुआ है, ठीक है, तो कठोर कारावास ही रहेगा, वो प्रकृति को नहीं बदलेगा इसमें। लघुकरण, कम्यूटेशन, इसमें दंड की प्रकृति को बदलना तथा दंड को कम करना। मान लो कि किसी को कठोर कारावास हुआ तो उसको कठोर कारावास से साधारण कारावास में बदल देगा और दंड को कम कर देगा। ठीक है, यहाँ तक। फिर आती है आपातकालीन शक्तियाँ। आपातकालीन शक्तियों की बात करें तो अनुच्छेद तीन सौ बावन में राष्ट्रीय आपातकाल की बात होती है। ठीक है, राष्ट्रीय आपातकाल यानी पूरे देश में आपातकाल जो लगता है, और ये हम आगे अपन जब पढ़ेंगे तो विस्तार से इसको समझेंगे। और लगाएगा कौन? राष्ट्रपति। अनुच्छेद तीन सौ छप्पन राज्य में आपातकाल, इसी को हम कहते हैं राष्ट्रपति शासन। ठीक है, इसको भी हम विस्तार से समझेंगे। ये भी लगाने की पावर किसके पास में है? तो राष्ट्रपति के पास। अनुच्छेद तीन सौ साठ वित्तीय आपातकाल। ठीक है, तो देश में वित्तीय आपातकाल इक्यानवे बानवे के दौरान लग जाता, लेकिन मनमोहन सिंह की सरकार, मनमोहन सिंह ने और नरसिम्हा राव ने वहाँ पर एलपीजी की नीतियाँ लगा के देश को बचा लिया। आप लोगों को ध्यान रखना है, ये देखिए, ये इमेज देखिए साइड में, और आप लोगों को बताना है कि भारत में सबसे पहला आपातकाल कब लगा है, ठीक है, और कुल कितनी बार आपातकाल लग चुका है। अब आते हैं राष्ट्रपति की आखिरी शक्ति यानी सैन्य शक्ति के अंतर्गत। ठीक है, तो अनुच्छेद तिरपन तीन के अंतर्गत राष्ट्रपति तीनों सेनाओं का प्रधान सेनापति है, इसलिए वह युद्ध के प्रारंभ एवं समाप्ति की घोषणा करता है। ध्यान रखना है, युद्ध के प्रारंभ और समाप्ति की घोषणा कौन करता है? राष्ट्रपति। क्यों? क्योंकि तीनों सेनाओं का प्रमुख होता है वो। ठीक है, अब देखो यहाँ पे हम आज का लेक्चर समाप्त कर रहे हैं। कल हम क्या करेंगे, तो नेक्स्ट वीडियो के अंतर्गत हम जितने भी राष्ट्रपति हैं उन राष्ट्रपतियों का क्रम, ठीक है, उनका क्रम और उनसे उनकी कुछ महत्वपूर्ण बातें जो रहेगी, ठीक है, उनसे रिलेटेड महत्वपूर्ण बातों पर चर्चा करेंगे। ठीक है, जिनसे क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं। ओके, तो कल का एक छोटा सा लेक्चर रहेगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।